तो यहाँ हमारे पास चार वाई स्क्वायर जमा चार वाई माइनस पंद्रह है और हमें इसको मुख्तलिफ़ अनासर में बांटना है, यानी भाई इसको फैक्टर करना है। अब जब भी हमारे पास क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन में दूसरी डिग्री वाले वेरिएबल का कोएफिशिएंट एक से बड़ा दिया हो तो उसको फैक्टर करने का सबसे बेहतरीन तरीका होता है कि आप ग्रुपिंग का सहारा ले लें, यानी आप ग्रोहों में इसको तकसीम कर दें। और इस काम के लिए हम बीच वाली टर्म को तोड़कर कोई ऐसी दो इकदार से दिखा देते हैं जिनको जब हम आपस में जमा करें तो हमें इस टर्म का कोएफिशिएंट मिले, और जब हम आपस में इसको ज़रब दें तो हमें पहली और आखिरी टर्म के कोएफिशिएंट का ज़रब मिल जाए। यानी अगर इनमें से एक कदर को हम ए का नाम दे दें और दूसरी को बी का नाम दे दें तो ए ज़रब बी बराबर होने चाहिए चार ज़रब नेगेटिव पंद्रह यानी नेगेटिव साठ के। और ए और बी को जब हम आपस में जमा करें तो ये बराबर होने चाहिए पॉजिटिव चार के। और भाई ये दो जादुई इकदार मालूम करने के लिए ऐसा करते हैं कि साठ के फैक्टर्स देख लेते हैं। और हाँ, एक और इशारा भी हमें मिला हुआ है और वो ये है कि इन दोनों इकदार में से कोई एक कदर पॉजिटिव होगी जबकि दूसरी का साइन नेगेटिव होगा। और ऐसा होना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि तभी तो इन दोनों का जब हम ज़रब लेंगे तो हमें नेगेटिव साइन मिलेगा। अच्छा, साथ ही साथ इनमें से जो बड़ी कदर होगी ना उसका साइन पॉजिटिव होगा, ताकि जब हम इनको आपस में जमा करें तो जवाब हमें पॉजिटिव में मिले। तो ये तो science की बात हो गई। अब ज़रा आते हैं नंबर्स पे। आप इस साठ के मुख्तलिफ फैक्टर्स निकाल कर परख सकते हैं, लेकिन मेरे दिमाग में पॉजिटिव दस और नेगेटिव छः आ रहे हैं। इनको जब हम आपस में ज़रब देंगे तो हमें नेगेटिव साठ मिल जाएगा और जब इनको आपस में जमा करेंगे तो पॉजिटिव चार मिल जाएगा। तो ये दो इकदार इन दोनों ही शराइत पर पूरा उतर रही हैं। चले फिर इस एक्सप्रेशन को नई शक्ल में लिखते हैं। चार वाई स्क्वायर यूं ही आ जाएगा और इस बीच वाली टर्म को अब हम पॉजिटिव दस वाई माइनस छः वाई की सूरत में लिखेंगे और यहाँ आ जाएगा नेगेटिव पंद्रह। चलें अब आगे बढ़ते हैं। तो अब इन टर्म्स को हम मुख्तलिफ ग्रोहों में बांटेंगे। तो चार वाई स्क्वायर और नेगेटिव छः वाई के बीच में जो है वो ज़्यादा मुश्तरका अनासर मौजूद हैं, इसलिए ये एक ग्रुप बन जाएगा, जबकि दस वाई और नेगेटिव पंद्रह एक ग्रुप में आ जाएंगे क्योंकि इनके बीच में भी मुश्तरका आंसर मौजूद है। तो इनके बीच में कॉमन फैक्टर दो वाई है क्योंकि ये दोनों ही दो वाई से तकसीम हो सकते हैं। तो दो वाई को बाहर निकाल लेते हैं। चार वाई स्क्वायर को दो वाई से तकसीम करेंगे तो पीछे दो वाई रह जाएगा और नेगेटिव छः वाई को दो वाई से तकसीम करेंगे तो पीछे तीन रह जाएगा। यहाँ कॉमन फैक्टर पाँच है क्योंकि ये दोनों पाँच से तकसीम हो सकते हैं और इसलिए हम पाँच को बाहर निकाल लेंगे। दस वाई को पाँच से तकसीम करेंगे तो पीछे दो वाई रह जाएगा और नेगेटिव पंद्रह को पाँच से तकसीम करेंगे तो पीछे नेगेटिव तीन रह जाएगा।
अच्छा, अब समझ लें कि ये पूरी एक टर्म है और ये पूरी एक टर्म है। दोनों टर्म्स में दो वाई माइनस तीन मुश्तरका है और इसलिए हम इसको बाहर निकाल लेंगे। इसको दो वाई माइनस तीन से तकसीम करेंगे तो पीछे दो वाई रह जाएगा और इसको दो वाई माइनस तीन से तकसीम करेंगे तो पीछे पॉजिटिव पाँच रह जाएगा। और यूं हम ग्रुपिंग की मदद से इस एक्सप्रेशन को फैक्टर करके इस शक्ल में ले आए हैं।